फिज एक्सेलिंसी, प्रसिडेंट आफ स्री लंका, बिम्ष्टेक सदर से देशों के मेरे मित्र और साथी लीडर्स, बिम्ष्टेक के सेकरेटरी जनरल, नमस्कार, आज पांचवी बिम्ष्टेक समीट में आप सबसे मिलकर मैं बहुत ही प्रसंद हूँ, बिम्ष्टेक की स्थापना का ये पचीसमा वर्ष है, इसलिए आज की समीट को मैं विशेश रुप से महत्वपूर्ण मानता हूँ, इस लेंडमार्क समीट के परणाम बिम्ष्टेक के इतिहास में एक स्वानिम अध्याय लिखेंगे, एक्सलेंसीज, पिछले दो सालों के चुनवतिपूर्ण माहोल में, राजपत्री, राजपक्ष ने बिम्ष्टेक को कुसल देत्रुत्व दिया है, सबसे पहले मैं उनका अभिनंदन करता हूँ, आज के चुनवतिपूर्ण वैश्विक परिपेक्ष में से हमारा ख्षेत्र भी अचुता नहीं रहा है, हमारी अर्थ ववस्ताएं, हमारे लोग अभी भी COVID-19 पैंडेमिक के दुष्प्रभावों को जेल रहे हैं, पिछले कुछ सप्ताहों के यूरोप के डवलप्मेंट्स ने अंतराष्ट्य ववस्ता के स्थाइत्व पर प्रश्ण चिर्ण खड़ा हो गया है, इस संदर्ब में बिम्ष्टेक शेत्रिय सहयोग को और सक्रिय बनाना महत्वपून हो गया है, हमारी शेत्रिय सुरक्षा को अधिक प्राथ्मित्ता देना भी अनिवार यह हो गया है, एक्सलेंसीज, आज हमारे बिम्ष्टेक चार्टर को एड़ोप किया जा रहा है, प्रियासों के लिए एक महत्वपून कदम है, इसके लिए मैं अध्यक्ष महजदाय का आभार वेक्तर करता हूं, चार्टर में हर दो साल में समीट मिटिंग्स और सालना विदेश मंत्रियों की बैटका निरेने लिया है, मैं इसका स्वागत करता हूँ, अब हमें अपना ध्यान इस बात पर फोकस करना चाहिए, कि इस आर्किटेक्चर को और मजबुत कैसे बनाये जाए, इस संदर्म में सेक्रेटरी जनरल का सुझाव है, कि एक एमिनन पर्सन ग्रूप का गठन किया जाए, जो एक वीजन डॉक्यमेंट तैयार करेगा, मैं इस सुझाव से सहमत हूँ, बिम्स्टेक हमारी अपेख्षाओं को पूरा करे, इसके लिए सच्चीवारे की शमता को बढ़ाना भी महत्वपूर्ण है, मेरा सुझाव है कि सेक्रेटेरी जनरल पर इस लक्ष की प्राप्ति के लिए एक रोड मैप बनाए, यह महत्वपूर्ण कारिया समय और अपेख्षा के अनुरूप पूरा हो, इसके लिए भारत सच्चीवालाई के आपरेशनल बजेट को बढ़ाने के लिए वन मिलियन डॉलर की वित्तियस हायता देगा, एक्सेलन्सीज, हमारे आपसी व्यापार को बढ़ाने के लिए बिम्श्टेक, अपने देश के उद्यम्यों और स्टार्ट अप के बीच आदान प्रदान भी बढ़ाना चाहिए, इसके साथ हमें ट्रेड फैसिलिटेशन के छेत्र में इंटरनेशनल नॉम्स को अपनाने का भी प्रहत्ता करना चाहिए, इससे इंट्रा बिम्श्टेक ट्रेड और एकोनोमिक इंटेग्रेशन को बढ़ावा मिलेगा, इस संदर्ब में इंडियन काउंसिल पर रिसर्च और इंटरनेशनल एकोनोमिक रिलेशन्स एडिवी के साथ मिलकर, हमारे अधिकारियों की जागरुकता बढ़ाने के लिए एक कारकम शुरू करने वारा है, मैं आशा करता हूँ कि सभी देश के संबंदित अधिकारी इसमें नियन्यमित रुप से शामिल होंगे, एक्सलेंसी हमारे बीच बहतर इंटिग्रेशन, बहतर व्यापार, बहतर पीपल टू पीपल सबंदों का मुख्य आधार, बहतर कनेक्टिविटी है, इस पर हम जितना भी जोड़ दें, कम है, आज हमने मिम्स्टेक के मास्टर प्लान फॉर ट्रांस्पोर्ट कनेक्टिविटी को एडप किया है, इसे तैयार करने के लिए मैं एड़िवी का आभार व्यक्त करता हूँ, हमें इस मास्टर प्लान के सीक्र इंप्लिमेंटेशन पर जोड़ देना चाहिए, इसी के साथ कनेक्टिविटी के ख्षेतर में पहले से चल रहे इनिशेटिव पर भी हमें तेजी से आगे बढ़ना होगा, बे और बेंगाल में एक कोस्टल सिपिंग इकोसिस्टिम थापित करने के लिए एक कानूनी फ्रेमवर्क शिक्र विक्सित करना आवशक है, इलेक्टिसिटी, ग्रीड, इन्टर कनेक्टिविटी को भी चर्चाओं से आगे ले जाकर धरातल पर उतारने का समय आ गया है, इसी तरह रोड कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए भी एक लीगल फ्रेमवर्क की स्थापना महत्वपून है, एक्सलेंसी, हमारे छेत्र पर हमेशा से प्राकुरूतिक आपदाओं का खत्रा रहा है, डिजास्टर मेनेजमेंट विशेशकर, डिजास्टर रिस्क डिरेक्शन पर सहयोग के लिए, बिम्स्टेक सेंटर फ़र वेधर और क्लाइमेट एक महत्वपून संस्ता है, और इसे सक्रिय बनाने के लिए मैं आप सबका सहयोग चाहूँगा, इस सेंटर के कारे को पुनर शुरू करने के लिए भारत तीन मिलियन डॉलर का योगदान करने को तयार है, भारत ने हाल में तीसरी बिम्स्टेक डिजास्टर और मेनेजमेंट एक्सराइज पैनेक्स 21 आयुजित की, इस तरह की एक्सराइजेज नियमित रुप से होनी चाहिए, ताकि हमारे अधिकारियों के बीच डिजास्टर के समय साथ काम करने की इंस्टिटूश्टल व्यवस्ता मजबूत हो। एक्सलेंसीज, क्वालिटी एजुकेशन सम्मंदीत, सस्टेनबल डेवलोप्मेंट गोल को प्राप्त करना हम सभी की राष्टिये नितियों का महत्पपुन हिस्सा है। हम नालंदा अंतराष्ट्य विश्व विद्याले द्वारा दी जाने वाली बिम्ष्टेक स्कॉलर्शिप व्योजना का विस्तार करने और उसका दायरा बढ़ाने की दिशा में काम कर रहे हैं। हम बंगाल की खाड़ी को कहिंदर में रखते हुए मरीन साइंस पर जॉइन्ट रीसर्च को वढ़ावा देने का भी प्रहत्ता कर रहे हैं। क्रिशी क्षेत्र सभी बिम्ष्टेक देशों की अर्थवबस्ता का आधार है। हमारे बीच वैल्यू एड़ेड क्रिशी प्रोड़क्स की रीजनल वैल्यू चेंज बनाने की अच्छी संभावना है। इसके लिए हमने भारत के एक संस्तान RIS को व्यापक अध्यान करने का कार्य दिया है। एक्सलेंसी, सुरक्षा के बीना हमारे खेत्र की सम्रुद्धी या विकास सुनिस्थित करना असंभव है। काठवन्डू में हमारी 34 समिट में हमने आतंकवात, ट्रांस नेशनल क्राइम और नोन ट्रेडिशनल स्रेट्स के खिलाब खेत्रिय कानूनी धाचे को सुरुद्रट करने का निर्ड़ा लिया था। हमने अपनी law enforcement agencies के बीच सहयोग बढ़ाने का भी फैसला किया था। मुझे खुशी है कि हमारा convention to combat terrorism पिछले साल से सक्रिय हो गया है। आज की समीर के दोरान हमारे बीच mutual legal assistance treaty on criminal matters पर भी हस्ताक्चर हो रहे हैं। इसी तरह के un instruments पर भी हमें तेजी से आगे बढ़ना चाहिए ताकि हमारी कानूनी व्यवस्ताओं के बीच बहतर समनवे बन सके। आज हमारे diplomatic training institutes के बीच सहयोग के लिए एक समझोते पर हस्ताक्चर हो रहे हैं। ऐसा ही agreement हम अपने law enforcement training institutes के बीच भी कर सकते हैं। भारत की forensic science university अपनी field में एक unique world class संचता है। हम इसमें मिम्स्टेक देशों के police और forensic officials के लिए capacity building की व्यवस्ता भी कर सकते हैं। excellencies, आज जब हमारा क्षेत्र स्वास्त और economic security की चुनवतियों का सामना कर रहा है। हमारे बीच एक जूरता और सहयोग समय की मांग है। आज समय है बे और बेंगाल को bridge of connectivity, bridge of prosperity, bridge of security बनाने का। मैं आप सब का आहवान करता हूँ कि 1997 में जिन लक्षों के लिए हमने साथ साथ चलने का निर्णय लिया था। उनकी प्राप्ति के लिए हम एक नए जोश, नई उर्जा के साथ फिर से अपने आपको सबर्पित करे। प्रधानमति प्रयूद चान ओशा बिम्स्टेक के अगले अध्यक्ष्टे रुप में मैं थाइलेंड का स्वागत करता हूँ और सुबकामनाई देता हूँ। आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद। हुआ है